Hey guys good morning and welcome to new vlog और वेदर देख सकता है आप काफी अच्छा और अभी टाइम हो रहा है दस बच रहा है सुबह के और वेदर काफी रज़ा चाहिए तो और अभी अब देख सकते मैं थोड़ा त्यार हुई हूं मुझे थोड़ा बाहर जाना इसलिए अभी नहीं जाना थोड़ा एक घंडा के बाद जाना पर फ्री मैं रेडी हो गई हूं और वेदर तो काफी ज़दा अच्छा है तर देखते हैं ममी क्या कर रही है यह क्या है जिंगा तो जिंगंगी जिंगा ज़ता है यह परोड की तरह लग तो नहीं क्या बोलते हैं जूरा की तरह लग ड़ा है यह तरह मुधे सब्स kindly ज़्यादा उस्तुस्थα और देख ससांते हैं पनीर बहुत जब्दी थांत यह पानीर फाल्दी घर में काफी अच्छा लगता है घर अला बनें और यह क्या है यह है यह गी निकालती हो आज इकन सी यह मम्मी भी देखती है की निकालती है घर में अच्छा चलो इसको यह करो इसको चानों यह फट गया पुरा अच्छे से वह चार केजी दुझा है तो कितना निकलता होगा पनीर इसमें एक केजी कि अच्छा आप यह जागे है कि फट्रया जागें देखें संपेव डिर जाय गाइए तर अधर अधर जाए जेख सब्जी बनागो इसका है पनीर का प्राठी खाई हो मार्टर पनीर का सब्जी बनाना लिए देख सब्सक्राइब लोग मम्मी सुबर से लगी इतने काम में अबनारी में मम्मी का वीडियो यह सब में क्या है यह क्या है अब अब मखन थो यह तो यह दो यह तो पेड़ा हम और मैं जाल यह समस्मूथ फाने है फ्रिज में से निकाल दीदी आप देख सब्सक्राइब कर देख सब कर दो अब कर दो पर अब कर दो गाईब अब आज अबहराएब निकल गई हूं और अब अभी टाइम हो रहा है लाइक साड़े बारा हो रहा है तोड़ा लेट हो गया बर इत्सों के और फिलाल तो लेट सी क्या-क्या होता है जो भी करूंगे आपके साथ अभिसली शेयर करूंगी ब्लॉग में तो अभी तो मैं निकल गहीं हूं और अभी जाना है लेट जगदेव मैदान थोड़ा दूर है यहां से अप्रॉक्स लगता है 45 मिनट्स ऐसे ही कुछ लगता है क्यूंकि बहुत दिन हो गये थे मुझे गानी मैदन गया हुए तो वहीं पर मैं जा रही हूं सो मैं पहुंच गई हूं गानी मैदान यहां का जो व्यू है काफी जादा अच्छा है काफी क्लीन है इदर और मुझे अप्रॉक्स टाइम लग गया 40 तो 45 मिनट्स जगदेवपद से अगर रश नहीं रहा ट्राफिक नहीं रहा तो अराम से आप पहुंच जाईएगा जग कि मुझे खाना है बर्गर बहुत इन से मैं बर्गर नहीं खाई हूं इसलिए सो यह हमारा हम लोग मील और किये थे जिसमें आता है आपका फ्रेंच फ्राइज कोग एंड बर्गर तीन बर्गर जो भी है इसका कॉस्ट मेरे को नहीं पता मेरे अश्में और और किये थे हम लोग हमेशा क्या करता है सौस को जैसे बर्गर खोल के और सौस को इस के अंदर डाल के का देगा वी जड़ा टेस्ट लगता है मुझे ऐसा ही कहना पसंद है बर्गर और इसे से एना टेस्ट मेरे को अच्छा लगता है इसमें थार टैंकी फ्लेवर आलागा तो तो बर्गर खाने के बाद फिर हम लोग जा रहा हैं मूवी देखने लाइक बहुत दिन हो गये थे मूवी देखे हुए और मैं बहार निकली थी और थोरा टाइम भी था मन भी था तो इसलिए तो अभी हम लोग आए हैं रक्षा बंदन देखने काफी अच्छा इसका रिव्यू है और काफी अच्छा है इसका सौंग वगरा मैं सुनी हूँ तो काफी अच्छा इसलिए तो हम लोग टिकेट ले लिये हैं और थोड़ा भी टाइम बचा हुआ है बहुत जादा लैक एक और आदा गंटा बचा हुआ है तो हम लोग ऑन थोड़ा बूदा लेना था है मेरे हजबन को बुख लेना है तो वो अभी चाहिआ है लिए और अब देख सकते हैं का फinflplaces मिल जाएंगे और यह तो बहुत झोटा मार्केट इससे आगे भी बहुत बड़ा बुक का मार्केट है तो बहुत कुछ में जाता है तो हम लोका जो टिकेट है वो है राक्षा बंदन का है और अभी थोड़ा टाइम है आदा बंटा तो मैं फिर से आई हो मैं कि दॉनल्स तो आइसक्रीम खाने अच्छी काफी अच्छा था बहुत बहुत अच्छा रिप्रीम है रक्षा बंदन का लट्सी काम से दफ फैमिली वाला फिल्म है तो आइम से एक्साइट तो देखते है और उसके पात आई तेल यू कैसे है आगा और अभी तो मैं जा रही हूं आईसक्रीम खाने गया है मेरे काइब फैस्टेशन दाने चाहिए अच्छी में अच्छी नहीं कि पहले है और यहां पे जगर वी था बैठने का तो हम लोग शोचे कि पहले यहीं पेट जाएके थोड़ा आधा गंड़ा थाइम था तो यहीं बैट के थाधा के बड़ा हाले तो पात जब टाइम हो जाए वोग पूसे की बाहर वेट करने चचर आए की तोड़ा साइगी पर में बर चीज जाए और काफी जादा धूप है एसलिए हम डोग यही पर वोड़ा आगा कन्दा फुरेंगे उसके श्यायां कि यह तो अच्छा मासब रहता तो लोग बाहर के और जाने अबी तक आया है नहीं है थोड़ा टाइंक लंगता है बटा जाएंक यू मेल्ट हो रहा है किया आपको कॉंसे है यह चॉकलेट फ्लिवर अंदर वैनिला है लोगता है कि अम्म्मग बाइट यह दो बढ़ना रहा है वारा है और इस हौल में पहली बार आई वह धाना इतोर अगाव इसे पहले मैं यहां पे नहीं आई थी कां पे इसमें इस एन फोर से लेक एटीन तक आपका कितना है ठीक भाई किस पर इस पर और आपका हमारा मूवी खतम हो जया है और मैं अभी जा रही हूँ तो जगदेवत में हूँ अभी तो फिलाल मैं नारिल पानी पी रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा भूग लगा हुआ था और क्या बोलता हैं बहुत हैं मैं जंग फूर खाली हूँ इसलिए कुछ मन भी नहीं कर रहा और क मैं अभी जादा अचा था है तो इसलिए क्या तो बहुत सुद्दर पानला बहुत सुद्धर था हैं मिडल क्लास फैमिली के एसे क्या सिर्गल करता है बहुत बहुत एक्दम दिल छूदे वाला मूवी था अच्छा लगा लिटरली रही हूँ तो हुट पक्ता हुए 100 के 100% पूरा मुवी में रोही रहते हैं क्योंकि मैं बहुत ही जादा इमोशनल हूँ और कभी भी मैं मुवी देखती हूँ इमोशनल वला तो बहुत जादा रोती हूँ और उसमें जो होता है बहुत जादा इमोशनल रिखाये जाता है एक भाई रहता है, उसकी चार बहन रहती है, जो भी स्टोरी है, मैं स्टोरी नहीं बता हूँगी, आप जाके देख लीजे, काफी जादा अच्छा मुवी है, अगर मैं स्टोरी बता दूँगी, तो फिर सस्पेंस खतम हो जाएगा, तो, ओके तो देखना, आप लोग जाके काफी जादा अच्छा स्टोरी है, काफी अच्छा मुवी है, और बहुत फैमिली से रिलेटेड है, जो भी है, I hope कि आपको समझ में आ गई होगी, और अभी तो टाइम हो रहा है, लेकि मैं थोड़ा पहली पहुच गई थी, थोड़ा बहुत रेस्टीम हो, उसके बहाद मै ब्लॉगिंग स्टाट की हूँ, बेसिकली बहुत जाद मैं थक गई थी, इसलिए, और चंदरचानी भी आ चुकी है, और यह से पढ़ाई नहीं करी जाओ, पढ़ाई करो, और यह सो यू मम्मी क्या बना रही है, अभी खाने मीजी, तो मम्मी यहाँ पे काच रही है, लॉक कुछ नहीं, जादा हम लोगों कुछ का, अब रोटी, सालेड, यही सब, और यह मम्मी फ्राइ कर चुकी है, सारा त्यारी हो चुका था, लेकिन फिर कैंसल हो गया, यह कल बनाएंगे हम लोग, यह घर वाला पनीर चाज हम दिखायते हैं, फाड़ी थी, फाड़ी थी मम्मी अब तो फिलाल मैगी, सारी, मैं अगी हो रहा है, कदू बनेगा, ना कदू, कदू ममी बहुत टेस्टी बनाती है, बहुत कम मसाला में, और बहुत ज़दे टेस्टी, क्या, बस हाजेगी, और आप देख सकते हैं, कितना अच्छे से काटी है, इतना पतला पतला मेरे से नही करता है, देख सकते हैं, बहुत टेस्टी, आव शो यू जब यह बन जाएगा, तो, हमारा सब्जी रेडी हो चुगा, देख सकते हैं, काफी टेस्टी लग रहा, और धनिया का पतला है, जब ममी इसमें डाल दी तो बहुत टेस्टी लगता है, डाली हो ना, और यह है सालड और बनारे रोटी तो धी खिलाल ले, यह कैसा लगता है, जब माराँ सब्जी, सब्जी, है चौनल को बिर खोटे VOICE, बने काफी है, फटट्री लख रहा है काफीए, हुम्